नमस्ते एवरिवन, English Vocabulary की इस सीरीज में आपका स्वागत है ये इस सीरीज का 8 वीडियो है इससे पहले के वीडियो के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिये है आज मेरे साथ एक नन्ना होस्ट और भी है जो की मेरा नेफ्यू है नमस्ते एवरिवन, English Vocabulary की इस सीरीज में आपका स्वागत है तो आएए लेट्स बिगिन स्केप गोट, S-C-A-P-E-G-O-A-T स्केप गोट, स्केप गोट मतलब बली का बक्रा ओ, बली का बक्रा आएए इसका English pronunciation सुनते है स्केप गोट, स्केप गोट स्केप गोट means a person who is blamed for the wrongdoings, mistakes or faults of others मतलब एक ऐसा मासूम व्यक्ती जो किसी दूसर की गलती की वज़े से फस जाए लेकिन चाचा मैं तो किसी और को फसा देता हूँ बेटा आभी चुप आएए समलने की कोशिश करते हैं कि स्केप गोट वर्ड existence में किस तरीके से आया सबसे पहले इसको Bible में यूज किया गया जहां पर एक ऐसा ritual और अनुष्ठान किया गया जिसमें एक बकरे को desert में छोड़ दिया गया और कहा गया कि प्रतीकात्मक रूप से इसराइल के सभी लोगों के गलत काम और पाप इस बकरे के साथ desert में चले गए हैं और अब सभी लोग पवित्र हैं उसी समय से यह मान लिया गया scapegoat का मतलब है कि किसी एक जीव को punishment दे दी जाए दूसरों के गलत कारियों के लिए आए इसके synonyms या similar words देखते हैं victim and whipping boy victim मतलब किसी का शिकार हो जाना और whipping word का मतलब होता है कोड़े लगाना whipping boy का मतलब हुआ कि किसी दूसरे की गलती की वज़े से किसी और को कोड़े लगाए या सजा दी जाए लेकिन ये तो बहुत गलत बात है हाँ गलत तो है लेकिन अपनी जान बचाने के लिए आप भी तो ऐसा ही करते हो आये देखते हैं इस वर्ड को सेंटेंस में किस तरीके से यूज किया जा सकता है The CEO was made the scapegoat for the company's loss मतलब कमपनी को जो loss हुआ उसके लिए CEO को जिम्मेदार ठहराया गया मतलब उन्हें बनाया गया एक scapegoat Therefore, we can say that scapegoat means blaming someone innocent for the fault of others to get advantage मतलब एक आदनी को दोशी ठहरा दिया जाए किसी और की गलतियों या गुनाहों की वज़े से कई बार आपने देखा होगा कि जैसे कोई train accident हो जाता है तो उसी समय अपनी moral जिम्मेदारी समझते हुए railway minister resignation दे देते हैं लेकिन अगर ध्यान से देखा जाए तो सीधे सीधे railway minister की कोई गलती नहीं थी लेकिन हाँ उनके department से बहुत बड़ी mistake हुई जिसकी वज़े से एक rail accident हुआ जिसकी moral responsibility लेते हुए उनको resignation देना पड़ता है तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि वो railway minister बन गए एक scape goat अगर थोड़ी मजाकी essence में देखें तो इसको देखके आप समझी गए होंगे कि कौन बन गया है बली का बकरा तो यह था explanation scape goat word का अब आप किसी को भी ऐसी situations में कभी देखें तो scape goat word का यूज बखू भी कर सकते हैं अगर आपको वीडियो यूज फुल लगाओ तो आप मेरी चाचा का चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब कर रखे हैं मैं ऐसे ही useful information आपके साथ regularly share करता रहूँगा तब तक के लिए नमस्ते ओके नमस्ते बाई बाई हुआ हुआ है